अस्सलाम वालेकुम students, welcome to zoology with Amina. आज हमने स्टडी करना है Insects and humans, जिसमें हम देखेंगे Insects के इंपॉर्टेंट पॉजिटिव एस्पेक्ट्स और नेगेटिव एस्पेक्ट्स को। तो सबसे पहले इनके पॉजिटिव एस्पेक्ट्स को स्टडी करते हैं। अगर हम Insects को स्टडी करें तो सिर्फ और सिर्फ पॉइंट फाइव परसेंट ऐसे Insects हैं जो humans को एडवर्सली अफेक्ट करते हैं। बाकी जो हैं वो ज़्यादातर इतने ज़्यादा humans के साथ इंटरेक्ट नहीं करते और कुछ ऐसे हैं जो हमें कमर्शली अवेलेबल प्रोडक्ट्स देते हैं, जैसा कि वैक्स, हनी और सिल्क। तो वैक्स और हनी जैसे मैं पता हम हनी बी से ऑब्टेन करते हैं और सिल्क जो है हम सिल्क वर्म से ऑब्टेन करते हैं। Insects जो है वही पॉलिनेशन के प्रोसेस के लिए भी रिस्पॉन्सिबल है और ज़्यादातर सिक्सटी फाइव परसेंट प्लांट्स की जो पॉलिनेशन है वो Insects के थ्रू ही होती है। बायोलॉजिकल कंट्रोल के एजेंट्स के तौर पर एक्ट करते हैं। बायोलॉजिकल कंट्रोल में हम एक बायोलॉजिकल स्पीशीज़ को अप्लाई करते हैं दूसरी किसी भी हार्मफुल स्पीशीज़ को कंट्रोल करने के लिए। तो जैसे स्केल इंसेक्ट की एग्जांपल है, स्केल इंसेक्ट जो है ये सिट्रस जो ट्री है, प्लांट है, उस पर ग्रो करती है और उस पर स्केल्स की फॉर्मेशन कर देती है। तो जब प्लांट्स पे ऐसे काफ़ी सारे स्केल्स की फॉर्मेशन हो जाएगी तो प्लांट की ग्रोथ जो है वो रुक जाएगी और इस तरह आगे जो सिट्रस फ्रूट है उसकी भी जो ग्रोथ है वो डिक्रीज़ हो जाएगी। तो एक और इंसेक्ट है वेडालिया हमारे पास, तो वेडालिया को अप्लाई किया जाता है स्केल इंसेक्ट को कंट्रोल करने के लिए। तो इसको कैलिफोर्निया में अप्लाई किया गया था और इससे काफ़ी ज़्यादा बेहतर हमें रिजल्ट्स मिले थे और जो सिट्रस इंडस्ट्री है वो दोबारा से रीग्रो हो गई थी। कुछ और इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट्स में क्या है कि जो सॉइल ड्वेलिंग Insects है यानी सॉइल में रहने वाले हैं वो अपना रोल प्ले करते हैं सॉइल की एरेशन में, ड्रेनेज में, टर्नओवर ऑफ सॉइल में और डिके प्रोसेस को भी प्रमोट करते हैं। इसके अलावा Insects फूड वेब में अपना रोल प्ले करते हैं। ऑफकोर्स Insects के स्मॉल साइज़ की वजह से ज़्यादातर इंसेक्ट से ही हमारी जो फूड वेब है या फूड चेन है वो स्टार्ट होती है। और इसके अलावा टीचिंग में, रिसर्च लैब्स में इनको काफ़ी ज़्यादा एक्सपेरिमेंटल ऑर्गेनिजम्स के तौर पे यूज़ किया जाता है और जेनेटिक्स, पॉपुलेशन इकोलॉजी और फिजियोलॉजी में भी इनको एक्सपेरिमेंटल ऑर्गेनिजम्स के तौर पे यूज़ किया जाता है। इसके अलावा जो लोग Insects को एज अ हॉबी कलेक्ट करते हैं जैसे कि बटरफ्लाई, उनके लिए एक प्लेयर का सोर्स भी है ये। नेक्स्ट हम देखते हैं इनके नेगेटिव एस्पेक्ट्स को। तो नेगेटिव एस्पेक्ट्स में क्या है कि ये एज अ पैरासाइट्स और वेक्टर्स ऑफ डिजीज़ के तौर पे हमारे पास एक्ट करते हैं। पैरासाइट्स मतलब डिजीज़ को खुद डिजीज़ कॉजिंग है और वेक्टर यानी डिजीज़ को एक ऑर्गेनिज्म से दूसरे ऑर्गेनिज्म तक स्प्रेड करने का काम करते हैं। तो पैरासाइट्स में हमारे पास आती हैं हेड, बॉडी और प्यूबिस हेयर लाइस, यानी इसके बाद हमारे पास सेकंड नंबर पे बेड बग्स और फ्लीज। तो ये सारी जो है ये ह्यूमन के पैरासाइट्स हैं। इसके अलावा कुछ Insects हैं जो डिजीज़ को ट्रांसमिट करने का काम करते हैं और वो डिजीज़ कॉजिंग माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को भी ट्रांसमिट करते हैं, फ्लैट वर्म्स को भी और नेमाटोड्स को भी। जैसे कि इंसेक्ट ट्रांसमिटेड डिजीज़ में हमारे पास आती है मलेरिया, इसके बाद येलो फीवर, बुबोनिक प्लेग जिसको हम ताउन भी बोलते हैं, इंसेफेलाइटिस जो कि ब्रेन की इन्फ्लेमेशन है, लेशमिनियासिस ये एक प्रोटोजोआ लेशमीनिया कोज करता है लेशमिनियासिस, और ये जो इंसेक्ट है वो लेशमीनिया लेशमीनिया को ट्रांसफ़र करने का काम करता है। इसके अलावा टाइफस है तो ये हो गए हमारे पास नेगेटिव एस्पेक्ट्स ऑफ insects. इसके अलावा कुछ ऐसे insects हैं जो पेस्ट हैं, यानी जो डोमेस्टिक प्लांट्स और एनिमल्स वगैरह को डिस्ट्रॉय करते हैं, डैमेज करते हैं काफ़ी ज़्यादा। और कुछ ऐसे insects हैं जो क्रॉप्स पे फीड भी करते हैं और प्लांट डिजीज़ को ट्रांसमिट करने का काम करते हैं, यानी अगेन फिर से वेक्टर्स का काम करते हैं। जैसा कि कुछ प्लांट डिजीज़ हैं Dutch elm disease, potato virus और एस्टर येलो, इनको स्प्रेड करने का काम insects करते हैं। तो ये हो गए insects के नेगेटिव एस्पेक्ट्स। तो स्टूडेंट ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपका इसमें से कोई क्वेश्चन है या कन्फ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट के अंदर पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।